भारती किसान यूनियन राजनातिक ने एक मीटिंग का आयजन किया वही किसान यूनियन राजनातिक के ब्लॉक अध्यक्ष ने बताया कि भारती किसान यूनियन राजनातिक के राश्टे अध्यक्ष राजेश चोहान मुरदबाद आ रहे हैं इस उपलक्ष में सभी किसान इखटा होकर उनके स्वागत में जुटे हैं भारती किसान यूनियन राजनातिक ने एक मिटिंग का आयोजन मुड़ा पंडे में किया किसान यूनियन राजनैतिक के ब्लॉक अध्यक्ष ने बताया कि भारते किसान यूनियन राजनैतिक के राश्ट अध्यक्ष राजेश चौहार मुरादबाद में आ रहे हैं। इस उपलक्ष में सभी किसान इगटा होकर मिटिंग का आयोजन करने पहुचे। उन्होंने भारते किसान यूनियन भानु पर निशाना साधा और कहा कि भारते किसान यूनियन भानु एक दलाल किसान यूनियन है वो किसानों के हित की लडाई नहीं लड़ते बलकि अपनी जेब भरने का काम करते उन्होंने टोपी अपना पेट भरने के लिए पहनी है ना के किसानों की सेवा करने के लिए ठाकुशंकर सिंग ने कहा कि जिन जिन लोगों ने भारते किसान यूनियन भानू से स्तीफा दिया था वो सब आज भारते किसान यूनियन राजनेतिक में कारेभार समाले के आज हमारे भारती किसान राजनित के राश्टी अध्यक्स राजित चुहान जी मुरदवाद में आ रहे हैं उनके स्वागत के लिए आज प्रोग्राम रखा गया जो छेत्री ये मांगे हैं किसानों के लिए लाइट की सबसे बड़ी समस्या है उसके लिए और जो सडकें हैं ह जो बिलाक मुंडा पाने का बिलाक अध्यक्ष न्यूक्त किया गया है आज घोसड़ा हो जाएगी उसी के सुभारम पर प्रोग्राम का सुरूबात की गई है मही ठाकुर शंकर सिंग ब्रौक अध्यक्ष का पद समालेंगे ठाकुर ने बताया कि हमारे शेत्र में लाइट की बहुत बड़ी समस्या है शेत्र की जो सडके जरजर पड़ी इन सडकों को सही कराने के लिए आज हम अपनी मांग लेकर आए हैं मही योगेश कुमार, पूर्व, ग्राम प्रधान, बरसाना और तहसील अध्यक्ष भारतिय किसान यूनियन राज नयतिक ने बताया कि उन्होंने शेत्र के किसानों को काफी समय से गन्ने का भुकतान नहीं मिला है इसकी आवाज उठाई है इसलिए हम यहाँ पर बैठे हैं, जोरोशोरो से राश्टी अध्यक्ष के स्वागत की तैयारी की है, अब हमें राश्टी अध्यक्ष के आगमन का इंतजार है इस दौराम भारी संख्या में भारते किसान यूनियन राश्टी अध्यक्ष के स्वागत की है प्राजनेटिक के कारेकरता भी मौजूद रहे